तो question number 18 is integrate 1 upon in root of sine cube x sine x plus alpha d x. क्या करें यहाँ पे, या तो हम यहाँ पे एक काम कर सकते हैं कि डिनोमिनेटर को हटा लें, या हम यहाँ पे इसका कंडीशन कर सकते हैं कि मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन, यानी कि डिनोमिनेटर में ऐसा कुछ हो कि उसका डिफरेंशिएशन यहाँ पर मौजूद हो, ऐसा कुछ हम यहाँ पर कर सकते हैं। तो देखो इस साइन क्यूब एक्स में तो हम कुछ नहीं कर सकते, क्या करोगे, इसमें तो कोई फॉर्मूला लगाने से रहे। अभी हम इसके अंदर साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला लगा सकते हैं, तो हम लगा के देखते हैं। देखो अब ये क्वेश्चन है ना, इसके आगे आप इंपॉर्टेंट लगा लो, क्यों? क्योंकि थोड़ा सा आपको इस क्वेश्चन में क्या करना पड़ेगा, ध्यान रखना पड़ेगा कि इसको कैसे सॉल्व करना है। आपको एग्जाम से पहले प्रैक्टिस करके जाना पड़ेगा। Miscellaneous Exercise है तो ऑब्वियस मिसलेनियस जैसे तो क्वेश्चन होंगी। तो हमने integration किया, वन अपॉन फिर रूट लगाया, sine cube x as it is रखा और यहाँ पे हमने फॉर्मूला लगा दिया। तो अब टर्म बढ़ जाएगी ना, तो साइन ए प्लस बी कितना होता है, sine A cos B plus cos A sine B हो गया, तो ये अल्फा हो गया, ठीक है, और ये डी एक्स हो गया। तो देखो साइन क्यूब एक्स रूट से जब बाहर जाएगा ना, तो एक साइन क्यूब एक्स यानी कि हम इसको ऐसे लिखेंगे sine square x into sine x हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो बाहर चला जाएगा क्योंकि इसकी पेयरिंग हो रही है, ये अंदर ही रह जाएगा। तो अगर मैं इसको एक और साइन एक्स दे देती हूँ, इसमें से साइन एक्स है ना, कॉमन निकाल के इसको दे देती हूँ, तो ये पूरा की पूरी टर्म मेरी बाहर चली जाएगी। तो मैं यहाँ पे क्या करती हूँ, एक साइन एक्स कॉमन ले लेती हूँ। तो ये मैंने साइन क्यूब एक्स तो है ही, एक साइन एक्स मैंने यहाँ पे कॉमन ले लिया। कॉमन ले लिया तो अंदर क्या बचा, इसके पास तो था तो ये तो दे देगा, अब इसके पास नहीं है, दोनों के पास है ही नहीं, तो इधर यहाँ पे साइन क्या हो जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा, cos x sine alpha upon क्या हो गया, साइन एक्स आ गया। नहीं था तो कहाँ से आ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा। तो देखो ये साइन फोर एक्स हो गया, one upon in root of ये साइन फोर एक्स हो गया, और यहाँ पे क्या बचा, cos alpha plus cos upon sine कितना होता है, कॉट एक्स होता है, तो कॉट एक्स साइन अल्फा हो गया। तो ये अल्फा अल्फा वाली जो टर्म है ना, ये कांस्टेंट है, ये वेरिएबल नहीं है। अब ये आपका रूट से बाहर आ जाएगा, तो वन अपॉन ये रूट में यही टर्म रहेगी और ये आपका साइन चार का आधा यानी साइन स्क्वायर एक्स बन जाएगा। अंदर दो होता है तो बाहर एक आता है ना, तो यहाँ चार थे, साइन कितने हैं, चार है, चार में से दो बाहर आ गए, और ये आपका बन गया cos alpha plus cot x sine alpha यहाँ पर बच गया, ठीक है, ये रूट है और ये डी एक्स हो गया। तो one upon sine square x कितना होता है, मैं चाहूँ तो वन अपॉन इस तरह से अलग लिख दूँ, इसको अलग लिख लिया, इसको अलग लिख दिया, तो one upon sine square x क्या होता है, तो कॉसेक स्क्वायर एक्स होता है। तो ये सारा लिखने का क्या रीजन था, तो वो मैं आपको बता दूँ, cos alpha plus cot x sine alpha, ठीक है। अब देखो मैं अगर डिनोमिनेटर को टी मानती हूं तो उसका डिफरेंशिएशन मुझे यहाँ ऊपर मिल रहा है, कैसे, तो यहाँ पे देखो let लेट डिनोमिनेटर को ओनली ना, रूट को नहीं लेना, cos alpha plus cot x sine alpha equal to हमने टी मान लिया। नाउ अब हम इसको करें differentiating with respect to t, ठीक है। तो कॉस अल्फा का डिफरेंशिएशन कांस्टेंट है तो जीरो हो जाएगा, प्लस साइन अल्फा कांस्टेंट है आगे आ जाएगा, और कॉट एक्स का डिफरेंशिएशन यहाँ पे कितना होगा, माइनस का कॉसेक स्क्वायर एक्स होगा, यही होगा ना, माइनस का कॉसेक स्क्वायर एक्स होगा, और ये dx इक्वल टू आपका dt हो जाएगा। तो cosec square x dx हमारे पास है, तो माइनस और साइन अल्फा को इधर भेज देते हैं, तो ये आपका यहाँ पर कितना हो जाएगा, cosec square x dx equal to minus का वन अपॉन साइन अल्फा और ये आपका dt हो गया, ठीक है। तो आप क्वेश्चन में देखो चेंज हो गया, क्वेश्चन हमारा बहुत इजी हो चुका है अब, ठीक है, बड़ा लेंदी सा क्वेश्चन था। तो cosec square x dx की जगह माइनस का वन अपॉन साइन अल्फा, ये कांस्टेंट है तो बाहर आ जाएगा, अल्फा में कोई एक पर्टिकुलर वैल्यू साइन 45 होगा तो कांस्टेंट ही हुआ ना, साइन एक्स होता वाई होता तो अलग अलग वैल्यू रख सकते थे, तो ये माइनस का वन अपॉन साइन अल्फा यहाँ आ गया, और cosec square x dx की जगह कितना हो गया, dt हो गया, और रूट नीचे वाले को हमने पूरा का पूरा यहाँ पर क्या माना था, टी माना था, तो वन अपॉन रूट टी हो गया। अब ये तो एक भी बच्चा ऐसा नहीं बोलेगा कि नहीं मैम मुझे इसका integration करना नहीं आता। integration हम यहाँ पे लिख लेते हैं माइनस का one upon sine alpha integration of root t है ना, तो रू, रूट टी को हम ऊपर ले जाते हैं, तो ये टी की पावर कितना हो जाएगा, माइनस टू डी टी हो गया, नीचे टी की पावर वन बाई टू था, ऊपर गया माइनस वन बाई टू हो गया, तो माइनस का वन अपॉन साइन अल्फा करो इंटीग्रेट, टी की पावर एन, एक्स की पावर एन का क्या होता है, एक्स की power n plus one upon n plus one होता है, और ये प्लस आपका यहाँ पर कितना हो गया, सी हो गया। अब इसको सॉल्व करो, माइनस का वन अपॉन साइन अल्फा, एक में से आधा गया तो आधा बचा, नीचे भी आपका आधा बचा, ये प्लस आपका सी हो गया, तो ये आधा one by two, two by one हो जाएगा, तो ये कितना हो गया, माइनस का टू अपॉन साइन अल्फा, ये रूट टी प्लस आपका सी हो गया। वापस आप यहाँ पे टी की क्या कर दो, वैल्यू रख दो, minus two upon sine alpha, और टी की वैल्यू कितनी थी, cos alpha plus cot x sine alpha plus c. अब आपको हो, यहाँ तक आपका आंसर राइट है, बट आप कहोगे मैम पीछे तो आंसर नहीं मिल रहा, तो आपका आंसर तो रॉन्ग है। तो उन्होंने क्या किया, इसको लेकर के उल्टा चले, ये टर्म थी कॉट को यहाँ ऊपर चले, अभी तो यही चले थे, कॉट थी, कॉट को कॉस अपॉन साइन लिया, इसका आपने एलसीएम लिया, एलसीएम लोगे तो sine cos alpha plus cos x sine alpha हो जाएगा, वापस आपकी यही टर्म यहाँ पर बन जाएगी। तो यही काम उन्होंने किया है, ठीक है। तो अब आपका पीछे का आंसर दिखाने के लिए मुझे सारा काम करना पड़ेगा। माइनस का two upon sine alpha in a root of cos alpha, cot क्या होता है, cos x upon sine x sine alpha plus c.
क्या करोगे, एलसीएम लेंगे मैम, एलसीएम लेंगे, हमारा पीछे अभी तक भी आंसर नहीं आ रहा, तो ये पूरा इसके नीचे वन है, वन और साइन का एलसीएम कितना हो जाएगा, साइन एक्स हो जाएगा। अब यहाँ तो साइन है नहीं, तो यहाँ साइन एक्स कॉस अल्फा आ जाएगा, यहाँ तो साइन है इसके डिनोमिनेटर में, तो इसके पास कुछ नहीं आएगा, cos x sine alpha plus आपका सी हो जाएगा। अब ये साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला बन गया जो हमने शुरू में लगाया था यहाँ पे, तो साइन एक्स प्लस अल्फा आ जाएगा इसकी जगह। तो ये आपका कितना हो गया, माइनस का two upon sine alpha in a root of sine x plus alpha upon sine x plus c. और ये आपका पीछे आंसर है। अब कोई नहीं कहेगा कि मैम आपका ऊपर वाला आंसर गलत है क्योंकि वो मैच नहीं कर रहा, ऊपर वाले से हमने फिर से ये काम कर दिया। आई होप आपको क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया कि कैसे करना है, ठीक है। तो अब 18 के बाद सारे क्वेश्चन इतने इजी नहीं है, तो 18 टू 24 क्वेश्चन जो है वो आप बिल्कुल प्रैक्टिस करना अच्छे से, 1 से 17 तक नहीं करोगे ना तब भी चलेगा, लेकिन 18 से 24 अच्छे से प्रैक्टिस करना।